दोस्तों, हम लोग घर की कंस्ट्रक्शन करवाते हैं और आता है हमारा Flooring का काम, जब Tile का काम, तो सबके दिमाग में एक क्वेश्चन ज़रूर आता है कि कौन सी कंपनी की Tile लें। और मैं ज़रूर कहूँगा Tile लेने से पहले ये वीडियो कंप्लीट देख लेना, आपको फुल गाइडेंस मिल जाएगी कौन सी कंपनी की Tile आपको लेनी है और क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान देनी है। आपका 20 से तीस हज़ार रुपये का खर्चा बच जाएगा अगर छोटा-मोटा घर है। अगर बहुत बड़ी कंस्ट्रक्शन करवाने जा रहे हो तो लाखों में खर्चा आपका बच सकता है और एक अच्छी Tile आपके घर में लग जाएगी। इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप 10 ऐसी कंपनीज के बारे में जो इंडिया में फेमस है और उनकी Tile भी अच्छी है और भी काफ़ी चीज़ें, ये मैं लास्ट में बात करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ, Tile लेने जाते हो तो आप वहाँ जाके बेवकूफ़ बन सकते हो, आपको जो दुकानदार होगा, वेंडर होगा, बेवकूफ़ बना सकता है अगर आपको ये चीज़ें नॉलेज नहीं होगी। और अगर आपको ये चीज़ें नॉलेज होंगी तो आपकी Tile की लाइफ 5 से 6 साल बढ़ सकती है और भी काफ़ी चीज़ें हो सकती हैं, मैं बता देता हूँ। स्टार्ट करते हैं। जब भी हम Tile लेने जाते हैं तो दिमाग में एक चीज़ ज़रूर आती है, वहाँ जैसे हम अंदर उधर घुसते हैं दुकान में, मॉल में, तो वहाँ हमें काफ़ी सारी Tile दिखती हैं। अगर मैं 3-4 टाइप की Tile का बात करूँ, मैट हो गई, नैनो हो गई, डिजिटल हो गई, डबल चार्ज हो गई, ये चीज़ें आपको दुकानदार बोलेगा। देखो, हमें इतनी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन नहीं पता होती है Tile के बारे में। मैट, चलो थोड़ा बहुत मैट का पता चल गया कि वो मैट फिनिश देगी। Nano, digital, H D, H D finish है कि हमें आपको 60 से, ऐसे तो मार्केट में 70 रुपये स्क्वायर फीट बिक्री है, हम 65 में आपको लगा देते हैं। ये चीज़ें वो सब बोलते हैं। अगर मैं बात करूँ, इसमें दो चीज़ें आती हैं, एक होती है Branded tile, एक होती है non branded tile. Branded tile के बारे में मैं बताने वाला हूँ, 10 कंपनी के बारे में मैं आगे बताने वाला हूँ, लेकिन मैं आपको एक चीज़ ज़रूर प्रेफर करूँगा कि Branded tile और नॉन ब्रांडेड में से आपको नॉन ब्रांडेड ही चूज़ करनी है। जितनी अच्छी non branded tile होती है ना, उतनी मैंने देखा ब्रांडेड नहीं होती है। अगर मैं एक अपना लाइफ एक्सपीरियंस बताता हूँ आपको, मैं किसी कोई कंपनी को ख़राब नहीं बोल रहा, किसी की मैं प्रमोशन नहीं कर रहा, बस मैं अपना लाइफ एक्सपीरियंस बता रहा हूँ मेरे साथ क्या हुआ है। देखो, मैंने कजारिया की Tile ली थी, दो बाई चार का वो मार्बल पीस, जैसे मार्बल लुक आता है वैसे ही उसको बोला गया था कि ये डिजिटल एच डी फिनिश है इसकी, ठीक है, दो बाई चार का पीस था और कजारिया का एक ब्रांडेड टॉप इंडिया की क्या वर्ल्ड की टॉप कंपनीज में वो आती है। तो जो जब उसको पीस को लगाया गया, वो मोस्टली पीस मेरा बेंड निकला है, मतलब जो क्या होता है उसके कॉर्नर और बीच में काफ़ी डिफरेंस होता है, मतलब 1-2 एम एम का डिफरेंस होगा ना, वो आपके फ्लोर पे सामने दिखता है, मतलब वो Tile बेंड आती है। तो ये मैं नहीं बोल सकता कि इस समय कौन सी अच्छी Tile आ रही है। तो अगर आप नॉन ब्रांडेड Tile के साथ जाते हो तो आपको उसमें खर्चा बचता है। अगर हम एग्जांपल लेते हैं, आपका कोई लगा लो हज़ार स्क्वायर फीट का घर है, तो कोई Tile जो Branded tile होगी वो आपको चालीस रुपये स्क्वायर फीट आपको मिल रही है मार्केट में, और जो नॉन ब्रांडेड होगी वही आपको 25 से 30 रुपए में मिल जाएगी। तो हुआ क्या, जो Branded टाइल्स होती हैं उनका जो 10 से 15 रुपये खर्चा है ना, उनका मार्केटिंग पे जा रहा है, तो वो खर्चा भी किस में ऐड किया जाता है, आपकी Tile से, आपसे ही वो खर्चा निकाला जा रहा है। ये नहीं बोल रहा मैं Branded tile ख़राब होंगी, वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती हैं, लेकिन वही चीज़ आपको नॉन ब्रांडेड में मिल जाती है। जैसे मैंने बताया आपको कजारिया की मैंने यूज़ की और साथ में नॉन ब्रांडेड भी थी, तो जो दो बाई चार का पीस कजारिया का था वो ब्रांडेड निकला, लेकिन दूसरी कंपनी का क्रेंजो कंपनी थी कुछ करके, लोकल कंपनी थी कोई, तो उनका वो पीस काफ़ी ज़्यादा अच्छा निकला और उसके जॉइंट्स भी बराबर रहे और देखने में भी वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। ये बात हो गई एक एग्जाम्पल की। तो अगर हम बात करते हैं, देखो एक तो डिज़ाइन आपको ब्रांडेड Tile में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं, काफ़ी डिज़ाइन आपको देखने को मिलेंगे ब्रांडेड में, और नॉन ब्रांडेड में आपको कुछ गिने चुने ही डिज़ाइन आते हैं, उसी में से आपको चूज़ करना पड़ सकता है। और साइज़ की अगर हम बात करें, Branded tile में काफ़ी ज़्यादा साइज़ आते हैं, नॉन ब्रांडेड में भी साइज़ आपको मिल जाएंगे। और एक चीज़ ध्यान रखना, जब भी आप Tile लेने जाओ मार्केट में तो एक चीज़ हमेशा ध्यान रखनी है कि विट्रीफाइड Tile और सिरेमिक Tile में क्या डिफरेंस है। इनको सिंपल भाषा में मैं आपको समझाता हूँ, इसमें मैं अलग से वीडियो लाने वाला हूँ, दोनों डिफरेंस, दोनों की अपनी अपनी खासियत, सब चीज़ें वो अलग वीडियो रहेगी। इसमें बेसिक मैं बता दूँ, जो विट्रीफाइड Tile होती है वो हमेशा फ्लोर पे लगाना और सिरेमिक Tile होती है वो वॉल पे लगाना, क्योंकि जो स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा होती है वो विट्रीफाइड की होती है और सिरेमिक की थोड़ी कम होती है, क्योंकि उसकी बनाने का तरीका अलग होता है। विट्रीफाइड की कुछ चीज़ें ऐड की जाती हैं, उसकी स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। इतना क्लियर हो गया। अभी हम चलते हैं, जब हम Tile लेने जाते हैं, इसमें मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ, वो भी ज़रूर देखना। Tile लेने जाते हैं, वहाँ जब हम Tile खरीदते हैं, एक चीज़ उसमें हमेशा ध्यान देना, जो भी Tile आप खरीदोगे उसका एक बार सैंपल, वो उधर क्या होता है, लाइटिंग का बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है, लाइटिंग काफ़ी ज़्यादा होती है, तो वो जैसे आप कोई भी Tile देखते हो वो काफ़ी ज़्यादा सुंदर दिखती है लाइटिंग में। लेकिन जब भी कोई भी आपको पीस पसंद आता है, कोई भी Tile पसंद आती है, उसको एक बार नेचुरल लाइट में ला के आपको ज़रूर देखना है, बाहर ला के ज़रूर देखना है कि वो बाहर आके कैसी दिख रही है, क्योंकि हमने घर पे तो इतनी ज़्यादा लाइटिंग होगी नहीं, और अगर लाइटनिंग के बगैर वो कैसी दिखती है, अगर अच्छी दिखती है तो फिर हमें वो Tile लेनी होती है। ये भी चीज़ आपको हमेशा ध्यान देना है। और जब भी Tile लेनी है उसका जो आ, मटेरियल होगा, बॉक्स होगा, उस पर देख लेना है ब्रांडेड, क्योंकि कजारिया की Tile मैंने देखा है एक दो अभी पीछे पकड़े भी गए थे लोग जो डुप्लीकेसी में चल रहा ज़्यादा, तो वो चीज़ें ध्यान देनी है। बाकी अच्छा वेंडर होगा तो वो अच्छी चीज़ ही आपको प्रोवाइड करेगा। ये क्लियर हो गया। और जब हम कोई कॉन्ट्रैक्टर वेंडर लगाते हैं, हमने लगा दिया पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट पे या सोलह रुपये स्क्वायर फीट पे, तो जो जो मटेरियल वो यूज़ करेगा वो हमेशा ध्यान देखना, क्योंकि कटिंग के लिए अगर ब्लेड वो सही यूज़ नहीं करते हैं, मैं आपको लास्ट में विजिट करवाऊंगा, वहाँ मिस्टेक दिखाऊंगा। एक अच्छे ब्लेड से कटिंग की हुई Tile कैसी होती है, गंदे ब्लेड से कटिंग की हुई Tile कैसी होती है। एक डायमंड ब्लेड आता है, डायमंड ब्लेड से कटिंग बिल्कुल शार्प होती है, कोई एजेस खराब नहीं होते, लेकिन डुप्लीकेट ब्लेड वो यूज़ करते हैं कॉन्ट्रैक्टर वगैरह, और उससे क्या होता है, आप जितनी भी कॉस्टली Tile लगाओगे उसके कॉर्नर वो तोड़ देते हैं और वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब दिखते हैं। ये चीज़ भी हमेशा होती है, इस चीज़ से भी आपको बच के रहना है।
और मेरा एक लाइफ एक्सपीरियंस और भी रहा है tile खरीदने के मामले में कि जब हम tile लेते हैं तो जो हमारी डिस्प्ले लगाई होती है वेंडर ने, जिससे हम tile ले रहे हैं, उसकी एक ही मतलब एक ही tile होती है, उसी से हम चूज़ करते हैं। और वो, वो वहाँ पे गलती क्या, सबसे ज़्यादा गलती क्या होती है, हम उसका पैटर्न बना के नहीं देखते हैं। हमें वो पैटर्न घर पे बनवाना होता है, क्योंकि आजकल जो tile आई है दो बाई चार का पीस, जैसे मैं बोल रहा हूँ, वो काफ़ी फेमस है इस समय। दो बाई चार के पीस का क्या होता है, एक ही डिस्प्ले पे रखा होता है या दो पीस रखे होते हैं, लेकिन उसको घर पे आके आपको पूरा पैटर्न बनाना होता है। उसमें सेक्शंस आती हैं, ए और बी सेक्शंस आती हैं, उन सबको ए बी को जोड़ के एरो लगा होता है tile के पीछे, उनको मिला के एक पूरा पैटर्न बनता है घर पे। और काफ़ी काफ़ी जगह गलती क्या होती है, वो ए ही पैटर्न दे देते हैं या बी ही पैटर्न दे देते हैं और घर पे उसका कोई पैटर्न नहीं बनता, वो बेकार जाती है। और जब एक बार घर पे आ जाती है फिर उनको वापस लेके वहाँ एक सब करने में खर्चा काफ़ी ज़्यादा होता है। तो आपको वहाँ पूरा पैटर्न बना के बोलना है उसको कि हमें चार टाइलें जोड़ के दिखा, हमें पैटर्न दिखा कि कैसा पैटर्न दिखेगा, उसके बाद हम tile लेके जाएंगे। और tile पे कुछ निशान लगा के लाओ कि ये हम ये मंगवाई थी। और ए बी का ज़रूर ध्यान रखना, ये चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा बड़ी गलतियाँ होती हैं, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा जब भी tile. और मैं एक चीज़ प्रेफर करूँगा, कजारिया की कभी भी दो बाई चार का पीस मत लो, क्योंकि मैं उस चीज़ में आ, मेरे घर की कंस्ट्रक्शन थी उसमें वो दो बाई चार का पीस लगा और वो ख़राब निकला, बैंड है काफ़ी ज़्यादा। बाकी आ, मेरे ख्याल में नहीं भी आता, क्योंकि मेरे को ये जब मैं जिस वेंडर के पास गया था उसके जो आगे दिखाने वाले होते हैं वो उन्होंने खुद ही कहा था कि कजारिया की tile में बैंड आता है, और मैंने इतना ध्यान नहीं दिया क्योंकि मेरे को इतना आइडिया नहीं था उस समय। दो बाई चार का पीस अभी रिसेंट आने लगा है और वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब निकला है। और अगर हम बात करें वो साठ से पैंसठ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से वो मार्केट में अवेलेबल है। और अगर इतना खर्चा करके भी आप वे कर रहे हो, क्योंकि साठ से सत्तर रुपये में एक अच्छा marble आपको मिलने लग पड़ेगा और tile के साथ जाती और अगर ये चीज़ें दिखें तो वो काफ़ी ख़राब चीज़ें होती हैं। ये हो गई tile खरीदने से पहले ये सब चीज़ें बेसिक में आपको फिर आज बता दिया। अभी हम चलते हैं Top 10 companies की जिनकी tile आपको लेनी चाहिए। अगर ब्रांडेड की तरफ जाते हो तो Branded tile में आपको कौन कौन सी कंपनीज और अच्छा मटेरियल प्रोडक्ट प्रोवाइड करती हैं। देखो लास्ट से मैं स्टार्ट करता हूँ, दस नंबर, दस, नौ, आठ, सात, ऐसे एक पे आऊँगा। दस नंबर पे मैंने रखा है, ये अपने हिसाब से कोई मैं एक जज नहीं कर रहा किसी को, लेकिन ये एजीएल मेरे हिसाब से दस नंबर पे आनी चाहिए, काफ़ी अच्छी टाइल्स हैं इनकी। और अगर हम चलते हैं नौवें नंबर पे, नौवें नंबर पर सिम्पोला है, इनकी काफ़ी ज़्यादा पैटर्न आती हैं, वॉल tile की ज़्यादा पैटर्न इनके रहते हैं और सेरेमिक टाइल्स इनकी काफ़ी ज़्यादा आती हैं देखने को। और सिम्पोला में आपको आ, आपको देखा होगा ऐसे स्टोन पैटर्न काफ़ी ज़्यादा फेमस होता है इनका, फ्लोर की कम वॉल की tile इनकी ज़्यादा फेमस रहती है। अगर हम जॉनसन की बात करें, इनका इटालियन लुक मार्बल्स जो tile है वो काफ़ी ज़्यादा फेमस हुई और आपको एंटी स्किड और एंटी स्किप ये काफ़ी देखने को मिलती है। और एक चीज़ मैं मेंशन करूंगा, ये ज़रूर देखना बाथरूम में कौन सी tile लगा रहे हो और फ्लोर में एंटी स्किड और स्किड आती हैं, वो ज़रूर चीज़ देख लेना।
बरमोरा कंपनी की काफ़ी अच्छी टाइल्स हैं। अगर हम बात करें वुडन पैटर्न में आपने टाइल्स देखी होंगी, मोस्टली आपको पिक्चर्स में या मूवीज़ में दिखता होगा वुडन पैटर्न की ज़्यादा Tile बरमोरा की है और वेराइटी काफ़ी ज़्यादा मैंने बरमोरा में देखी, कलरफुल वेराइटी रहती है और प्रेफर भी करता हूँ बरमोरा आपको लेनी चाहिए। अगर आपके एरिया में मिलती है तो आपको ज़रूर ले लेनी चाहिए। अगर आपके एरिया में ओरिएंटल बेल टाइल्स मिलती हैं तो काफ़ी अच्छी Tile आती हैं। सेरेमिक की ज़्यादा इनके पास पैटर्न्स और वेराइटी आपको देखने को मिलेगी। फ्लोर Tile हो गई, वॉल Tile हो गई, bathroom, kitchen room, elevation tile, सब टाइल्स ओरिएंट की मिलती हैं। और काफ़ी पुरानी कंपनीज हैं जिनके मैं नाम ले रहा हूँ, काफ़ी नामी कंपनीज हैं और कोई मैं इनको रेटिंग देने वाला होता नहीं हूँ, लेकिन मैं अपने आइडिया से अपने तरीके से बता रहा हूँ कि नंबर वन कौन सी है और मेरे हिसाब से नंबर फाइव सिक्स पे कौन सी रहती है। तो निटको की अगर हम बात करें, निटको टाइल्स की काफ़ी ज़्यादा वेराइटीज़ आती हैं। इसको हम ऐसे में तीन नंबर पे रखता हूँ और दूसरे पे रखता हूँ सोमानी को, और पहले नंबर आती है हमारी कजारिया। कजारिया की Tile काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है, लेकिन जैसे मैंने कहा दो बाई चार का पीस जो रहता है, मैंने मोस्टली देखा है बैंड आता है और मेरे को काफ़ी ज़्यादा कमेंट भी आए हुए हैं जब भी मैंने Tile की वीडियो लाई है कि कजारिया की Tile में बैंड आता है। अगर दो बाई दो का पीस यहाँ एक बाई दो का, एक बाई तीन का, एक बाई कोई भी अलग पीस लेते हो उसमें बैंड का दिक्कत कम आती है, लेकिन कजारिया की दो बाई चार में मैंने खुद रियलाइज़ किया है कि मेरे को बैंड दिखा है। तो नंबर वन पे कजारिया की है। अगर कजारिया की Tile मिलती है, काफ़ी अच्छे पैटर्न्स इसको आपको देखने में मिलेंगे। दो बाई दो के तो काफ़ी ज़्यादा पैटर्न देखने को हमें कजारिया के मिल ही जाते हैं। तो मेरे हिसाब से ये कुछ दस कंपनीज थी जो नंबर वन टू थ्री पे रखी हुई हैं। कुछ चीज़ें नोटिस करके इनकी, क्योंकि अगर हम बात करें आपको ट्रेंडिंग पे मिल जाएगी, न्यूज़ में मिल जाएगा कि कौन नंबर वन है, किसकी सेल काफ़ी ज़्यादा है, डेबिट वगैरह। तो ये चीज़ें थी। आप इन ब्रांड में से किसी भी ब्रांड की Tile आपको मिलती है तो आप उसके साथ जा सकते हो। इनकी काफ़ी अच्छी टाइल्स रहती हैं, काफ़ी वेराइटीज़ आपको मिलेंगी और कुछ चीज़ें ध्यान देनी होती है Tile खरीदते समय, वो मैंने आपको बता दी और आगे भी बताता रहूँगा। पांच वीडियो हमारे आने वाली हैं Tile पे, तो वो पांच वीडियो में आप यही चीज़ सीखोगे कौन सी Tile लेनी है, क्या है रेट। अगली वीडियो रहेगी रेट एनालिसिस पे कि कैसे खर्चा निकाल सकते हो, कितना लेबर खर्चा आएगा, क्या है क्या नहीं, पूरे घर का खर्चा कैसे निकालेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और बेल आइकन दबा लो।